इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं best UPI credit cards in 2024। जी हाँ, यहाँ पे मैं आपको ऐसे क्रेडिट कार्ड बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। कुछ कार्ड तो ऐसे जो भाई आपको लाइफ टाइम फ्री मिलते हैं, कुछ कार्ड ऐसे हैं जिसमें आपको लो ज्वाइनिंग और एनुअल फीस पे करनी पड़ती है, लेकिन भाई आपको हाई वैल्यू मिल जाती है, यानी कि कैशबैक आपको अच्छा खासा मिल जाता है। तो ये सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, और जितने भी कार्ड की लिंक्स है एक्सक्लूसिव, वो भी भाई रिवॉर्ड्स के साथ में सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। भाई यहाँ पे मैं फर्स्ट नंबर पे रखूंगा एसबीआई का यूपीआई कार्ड। जी हाँ, तो ये एसबीआई का सिंपली सेव जो है रुपे वेरिएंट के अंदर आपको क्रेडिट कार्ड मिलता है। एसबीआई की देखिए खास बात एक तो क्या है, जब दिवाली की सेल आती है आप लोगों को पता होगा अमेजन फ्लिपकार्ट के ऊपर हमेशा एसबीआई के ऑफर चलते ही है। प्लस अगर आपको नो कॉस्ट ईएमआई वगैरह भी चाहिए तो बहुत अच्छे से मिल जाता है एसबीआई के अंदर, और यहाँ पे ऑफलाइन भी काफ़ी सेल चलती है। तो यहाँ पे इसके अगर मैं ज्वाइनिंग और एनुअल फीस की बात करूँ, यहाँ पे आपको देनी पड़ेगी, ऐसा नहीं कि लाइफ टाइम फ्री मिलेगा आपको, 499 की फीस आपको देनी पड़ेगी। लेकिन भाई अच्छी बात क्या है, ज्वाइनिंग फीस आप जो पाँच सौ रुपये पे करोगे ना, अगर आप साठ दिनों के अंदर दो हज़ार रुपये स्पेंड करने सिर्फ आपको ये पाँच सौ रुपये की वैल्यू वापस मिल जाती है। जी हाँ, तो आपको मिलते हैं दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स जिसकी वैल्यू अल्टीमेटली पाँच सौ रुपये होती है। प्लस एनुअल फीस भी जो पाँच सौ रुपये वो आपकी वेव ऑफ हो जाती है अगर आप पूरे साल भर के अंदर एक लाख रुपए खर्च करते हो। यानी मोटा मोटा अगर आपका दस हज़ार का भी स्पेंडिंग होता है हर महीने, तो इजीली तरीके से इस कार्ड को भी आप लाइफ टाइम फ्री बना सकते हो। भाई अगर मैं रिवॉर्ड की बात करूं तो यहाँ पे dining, movies, department in store, यानी मोस्टली जो ऑफलाइन आपके खर्चे होते हैं 1.67% तक का आपको वैल्यू बैक मिल जाएगा। वैसे ये लोग टेन एक्स रिवॉर्ड्स बोलते हैं, लेकिन मैं आपको एक्चुअल में वैल्यू बता रहा हूँ, वन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट आपको मिल जाएगा। अदर आपकी जो भी स्पेंडिंग वगैरह रहेगी वहाँ पे आपको पॉइंट सिक्सटीन परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाएगा। और ऑलरेडी बता चुका हूँ भाई, एसबीआई का अगर एक भी क्रेडिट कार्ड नहीं है ना, डेफिनेटली आपको इस कार्ड के साथ में जाना चाहिए, क्योंकि यूपीआई का यहाँ पे जो है आपको बेनिफिट मिल रहा है और साथ में जितने भी एसबीआई के ऑफर्स वगैरह होते हैं आप उन सभी को अवेल कर सकते हो। सेकंड नंबर पे भाई मैं रखूंगा आईडीएफसी फर्स्ट का वाव कार्ड। जी हाँ, वैसे तो ये वीजा वेरिएंट के अंदर मिलता है, लेकिन भाई अब यूपीआई यानी कि रुपे वेरिएंट में भी आपको मिलने लग गया है। इस कार्ड की खास बात क्या है, ये सिक्योर क्रेडिट कार्ड है, यानी अगर आपके पास में एक भी क्रेडिट कार्ड नहीं है, आपकी कोई भी इनकम नहीं है, कोई भी सिबिल स्कोर नहीं है, स्टिल भाई इस कार्ड को आप अप्लाई कर सकते हो। ज्वाइनिंग फीस, एनुअल फीस की बात करूं, वीजा कार्ड के लिए भाई कोई भी फीस नहीं देनी पड़ती है, यानी इसके अंदर आपको दो कार्ड मिलते हैं, एक आपको वीजा वाला मिलेगा और एक यूपीआई का आपको वर्चुअल कार्ड मिलेगा। तो यहाँ पे यूपीआई वाला जो कार्ड है उसकी फीस लगने वाली है वन नाइन्टी नाइन, लेकिन अच्छी बात ये वो पे करने के बाद में भी आपको कैशबैक मिल जाता है, इंस्टेंटली कैशबैक मिल जाता है welcome offer में, तो भाई वो कॉस्ट आपकी रिकवर हो जाएगी। क्रेडिट लिमिट की बात करूँ, जितने की आप एफडी बनाओगे ना उतनी आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगी। मिनिमम जो है दस हज़ार रुपये की एफडी बनानी पड़ेगी आपको। इंटरेस्ट रेट भी अच्छा खासा है, सात परसेंट के अबाव ही मिल जाता है।
अच्छी बात पता है क्या इस कार्ड की, अगर आप एटीएम से भी विड्रॉल करना चाहते हो ना तो आईडीएफसी फर्स्ट के जितने भी कार्ड्स होते हैं कैश विड्रॉल फीस भी केवल 199 लगती है, बाकी सब में भाई परसेंटेज चलता है, तो ये अच्छी बात है। इसके अलावा भाई अगर मैं रिवॉर्ड की बात करूँ तो पॉइंट सिक्सटी परसेंट तक का वैल्यू बैक देखने को मिल जाता है, पॉइंट फिफ्टी परसेंट तक का आपको यूपीआई ट्रांजेक्शन पे देखने को मिल जाता है। इस कार्ड के साथ में आपको फ्री में जो है पर्सनल एक्सीडेंटल कवर देखने को मिल जाता है दो लाख रुपए तक का, और पेट्रोल वगैरह भराते हो तो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज आपको वेवर भी देखने को मिल जाएगा। आईडीएफसी फर्स्ट में भाई यहाँ पे ये तो हो गया सिक्योर कार्ड, लेकिन आप चाहते हो कि नहीं यार मैं तो जैसे क्रेडिट कार्ड मेरा सिविल स्कोर वगैरह भी अच्छा खासा है, तो भाई उस केस के अंदर आप जो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ये पावर प्लस वाला कार्ड जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, जो कि आपको यूपीआई वेरिएंट में मिलता है। इसकी यार अगर मैं ज्वाइनिंग और एनुअल फीस की बात करूँ तो 199 की फीस लगती है, लेकिन भाई ये रिकवर हो जाएगी आराम से और रिवर्सल भी हो जाएगी जो एनुअल फीस होती है आपकी अगर पचास हज़ार रुपये पूरे साल भर के अंदर आप स्पेंड करते हो। प्लस 199 भाई फर्स्ट टाइम जैसे आप अपना पेट्रोल भराओगे एचपीसीएल के पेट्रोल पंप के ऊपर आपका ये फीस रिकवर हो जाने वाला है। सेकेंड थिंग ये रिवॉर्ड की बात करूँ, पाँच परसेंट का भाई रिवॉर्ड आपको देखने को मिल जाता है। ये कार्ड ना स्पेशली पेट्रोल के लिए, डीजल भरवाने के लिए बना हुआ है, तो अगर आप फ्यूल के लिए कोई क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हो। पाँच हज़ार रुपये के पर मंथ अगर आपका एक्सपेंस होता है पेट्रोल वगैरह के ऊपर तो पाँच परसेंट तक की वैल्यू मिल जाएगी। ग्रॉसरी और जो यूटिलिटी है उसके ऊपर ढाई परसेंट मिल जाएगा। चार रोड साइड असिस्टेंस सर्विस देखने को मिल जाती है। कार्ड कहीं पे गुम गया तो इसके ऊपर भाई इंश्योरेंस मिलता है आपको, कोई भी फ्रॉडुलेंट ट्रांजेक्शन हुआ आप रिपोर्ट करो, आपके ऊपर लायबिलिटी नहीं आने वाली है। पर्सनल एक्सीडेंटल कवर आपको दो लाख रुपए तक का मिल जाता है। तो देखो भाई अगर सिक्योर कार्ड चाहिए तो आप फर्स्ट वाव के साथ में जाओ, अनसिक्योर कार्ड चाहिए तो फर्स्ट पावर प्लस के साथ में जा सकते हो। तीसरे नंबर का भाई जो कार्ड है ना, ये तो भाई एवरग्रीन कार्ड है, इंडसइंड बैंक का प्लैटिनम Rupay Credit Card. भाई पूरा Lifetime free देखने को मिल जाता है, कोई ज्वाइनिंग फीस नहीं है, एनुअल फीस नहीं है, लेकिन भाई अच्छा सिबिल स्कोर और अच्छी थोड़ी सी इनकम होनी चाहिए। रिवॉर्ड्स की बात करूँ, पॉइंट सेवेंटी परसेंट वैल्यू मिल जाती है आपको यूपीआई के ऊपर और नॉन यूपीआई के ऊपर पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट मिल जाती है। यहाँ पे आपको रिवॉर्ड्स नहीं मिलते हैं बिल्स के ऊपर, इंश्योरेंस के ऊपर, ईएमआई, रेंट, और आजकल यार कोई भी क्रेडिट कार्ड इनके ऊपर ना कैशबैक वगैरह नहीं देता है। रिवॉर्ड की अगर मैं रिडेम्पशन की बात करूँ, सीधा कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर भाई आप सेट ऑफ कर सकते हो। कार्ड के ऊपर बाकायदा आपको इंश्योरेंस मिलता है, कोई भी फ्रॉडुलेंट ट्रांजेक्शन हुआ आपकी लायबिलिटी नहीं बनेगी। साथ में एयर ट्रैवल इंश्योरेंस आपको भाई फ्री देखने को मिल जाता है, यानी आप मान लीजिए फ्लाइट वगैरह से ट्रैवल करते हो, बैग वगैरह लॉस हो गया, आपकी फ्लाइट मिस हो गई, तो उसके ऊपर आपको इंश्योरेंस मिलता है। फोर्थ नंबर पे भाई मैं रखूंगा टाटा का न्यू प्लस एचडीएफसी बैंक का क्रेडिट कार्ड। जी हाँ, एचडीएफसी बैंक का भाई एक भी क्रेडिट कार्ड नहीं है, इस कार्ड को यहाँ पे कंसिडर आप कर सकते हो। आपको रुपे वेरिएंट के अंदर मिलेगा, ज्वाइनिंग फीस 499 है और एनुअल फीस यहाँ पे बात करो तो सेम है। और इसके अंदर दो वेरिएंट आते हैं, एक आता है प्लस आता है, एक इन्फिनिटी आता है। इन्फिनिटी में ज़्यादा है पंद्रह सौ रुपये, लेकिन भाई राइट now ना ज्वाइनिंग फीस इन लोगों ने माफ़ कर रखी है, तो अभी आप अप्लाई कर सकते हो, बिल्कुल एकदम फ्री मिल जाएगा आपको। एनुअल फीस भी जो है एक लाख रुपए स्पेंड करोगे रिवर्सल हो जाएगी, और इन्फिनिटी के अंदर तीन लाख रुपए स्पेंड करोगे तो रिवर्सल हो जाएगी। रिवॉर्ड की बात करो, टाटा न्यू की पूरी ऐप है, उसी के ऊपर ये पूरा क्रेडिट कार्ड भाई ढंग से काम करता है, मतलब उसी के ऊपर आपको रिवॉर्ड्स मिलते हैं। पाँच परसेंट के कॉइन्स तो आपको डिफॉल्ट मिलते हैं।
इस कार्ड के साथ में दो परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, यानी कि सात परसेंट के टाटा न्यू कॉइन्स मिलेंगे, दो परसेंट बिल के पेमेंट्स वगैरह पे हो गए और दो परसेंट जितने भी टाटा के ब्रांड्स वगैरह है, टाटा क्लिक है, क्रोमा वगैरह है, कहीं से भी आप शॉपिंग करते हो तो वहाँ पे आपको दो परसेंट मिलता है। साथ में इसमें चार आपको ना एनुअल डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज के एक्सेस भी देखने को मिल जाते हैं। इस कार्ड के बाद आपको कॉन्स भी बता देता हूँ। ये कार्ड के अंदर जितने भी आपको पॉइंट्स वगैरह मिलेंगे ना, वो केवल आप टाटा के ब्रांड्स की परचेजिंग के अगेंस्ट में सेट ऑफ कर सकते हो। यानी पॉइंट्स आपने कमाए, ठीक है, फिर टाटा न्यू ऐप के थ्रू ही आप कहीं पे भी शॉपिंग करते हो कोई भी टाटा के ब्रांड के साथ में, तो उनके साथ में आप सेट ऑफ कर पाओगे। अगर ऑफलाइन भी करना है तो टाटा के ही जो ब्रांड्स हैं उन्हीं से आपको परचेजिंग करनी पड़ती है, वहीं पे आप अपने पॉइंट्स को सेट ऑफ कर सकते हो। भाई मैं यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे रखने वाला हूँ, जुपिटर ने C S C S B bank के साथ में पार्टनरशिप करके भाई इस कार्ड को लॉन्च कर रखा है। एनुअल फीस, ज्वाइनिंग फीस एकदम भाई निल है, कार्ड की कोई क्लोजर कोई फीस वगैरह नहीं है। रिवॉर्ड भाई सबसे मतलब इंटरेस्टिंग रिवॉर्ड है, टू परसेंट का कैशबैक मिल जाता है आपको। एक कैटेगरी सेलेक्ट करनी पड़ती है, आप शॉपिंग कर सकते हो, डाइनिंग कर सकते हो, ट्रैवल कर सकते हो। अमेजोन का भाई टू फिफ्टी रुपीज़ का वाउचर भी देखने को मिल जाता है। पॉइंट फोर्टी परसेंट जो है आपको कैशबैक वैल्यू देखने को मिल जाती है जितनी भी आपकी अदर जो स्पेंडिंग होती है। और तीस हज़ार रुपये के ऊपर बिलिंग हुई तो एक परसेंट का कैशबैक भी देखने को एडिशनल देखने को मिल जाएगा। कॉन्स क्या है यार, लिमिटेड पिन कोड अवेलेबल है, अगर आपका लक हुआ तो ये कार्ड आपको मिल सकता है, एक बार ट्राई जरूर कर लेना, थोड़ा सा लेस अप्रूवल ये क्रेडिट कार्ड है। भाई यहाँ पे मैं लास्ट नंबर पे रखना चाहूंगा, एयू बैंक ने भाई रिसेंटली एयू स्पॉन्ट क्रेडिट कार्ड करके यहाँ पे जो है लॉन्च किया है। ज्वाइनिंग फीस, एनुअल फीस जो है टू नाइनटी नाइन की है। रिवॉर्ड्स भाई एक परसेंट वो भी यूपीआई ट्रांजेक्शन में देखने को मिल जाता है, बाकी सब ट्रांजेक्शन पे भी एक परसेंट। एयरपोर्ट के डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस मिल जाते हैं, अगर लास्ट क्वार्टर अगर आपने तीस हज़ार रुपये खर्च किया हुआ है, कार्ड के ऊपर आपको लाइबिलिटी कवर मिल जाता है। कैशबैक भाई सीधा कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर सेट ऑफ होगा। कॉन्स की बात करूं, जस्ट रिसेंटली लॉन्च किया है तो लो पिन कोड सर्विसेबल है, एयू बैंक की इतनी ज़्यादा रीच नहीं है। अगर आपके पास में एयू बैंक का पहले से कोई क्रेडिट कार्ड है तो ये कार्ड मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। तो भाई ये थे टॉप सिक्स क्रेडिट कार्ड। अगर आप यूपीआई पर्पस के लिए कोई कार्ड अप्लाई कर रहे हो तो इन कार्ड्स को आप कंसिडर कर सकते हो। सभी की भाई डायरेक्ट अप्लाई लिंक मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, गलती से भी कोई वीजा कार्ड अप्लाई मत कर देना, एक्सक्लूसिव लिंक मैंने जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। So guys hope you like this video. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.